दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम aaj ki baat के साथ मैं urmilesh. कुछ ही घंटे की बात है जब चुनावी नतीजे आने शुरू हो जाएंगे पांच राज्यों के, और कुछ ही घंटे पहले अगर उन चुनाव के बारे में, उनके नतीजों के बारे में, एक्जिट पोल के बारे में बात करनी हो तो सोचिए कितना बड़ा जोखिम है। दोस्तों, मैं एक्जिट पोल की सत्यता, उसके सही होने, उसके गलत होने के बारे में कुछ टिप्पणी इसीलिए बिल्कुल नहीं करूंगा। एक्जिट पोल सही भी हुए हैं कई बार और कई बार बेहद गलत भी हुए हैं। कई देश के महत्वपूर्ण चुनाव को लेकर, प्रदेश के महत्वपूर्ण चुनाव को लेकर इतने गलत हुए कि एक्जिट पोल की सारी की सारी दिशा ही गलत साबित हुई थी और एक्जिट पोल करने वाली जितनी कंपनियां हैं सब जो हैं अपना मुंह छुपाकर बैठी हुई थी जब रिजल्ट आए। 2004 का उदाहरण है लोकसभा का, अभी बंगाल का उदाहरण है विधानसभा का। तो ऐसा नहीं है कि एक्जिट पोल गलत नहीं होते हैं। ओपिनियन पोल के बारे में तो बिल्कुल सभी लोग कह रहे हैं कि हाल के वर्षों में भारत में टेलीविज़न जिस तरह मीडिया नहीं रह गया है, जिस तरह वो मीडिया जैसी कोई भूमिका उसकी नहीं है, उसमें लोग मानते हैं कि ओपिनियन पोल्स जो होते हैं वो जान जानबूझ करके चैनलों में कुछ कंपनियों के जरिए और कुछ अन्य लोगों के, अदृश्य लोगों के इशारे पर आम लोगों में ओपिनियन क्रिएट करने के लिए ओपिनियन पोल कराए जाते हैं। लेकिन एक्जिट पोल के बारे में ये बात नहीं कही जाती रही है अब तक, क्योंकि एक्जिट पोल तब होता है जब चुनाव हो चुका होता है, जब मतदान पड़ चुका होता है और ईवीएम्स जो हैं स्ट्रांग रूम में पड़ी रहती हैं, पोस्टल बैलेट के जो वोट होते हैं वो कड़ी सुरक्षा के बीच बॉक्स में, बक्से में रखे रहते हैं। तो ऐसे में एक्जिट पोल कोई अगर बढ़ा चढ़ाकर किसी को पेश करेगा तो वो अपनी विश्वसनीयता, अपनी वैधता, अपनी प्रामाणिकता को ही एक तरह से कलंकित करेगा। इसलिए माना जाता था या माना जाता रहा है कि एक्जिट पोल आमतौर पे गलत नहीं कराए जाते या उनके पीछे कोई बड़ा वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं होता है। लेकिन हाल के कुछ वर्षों में एक्जिट पोल के बारे में भी अब सवाल उठने लगे हैं। ये बंगाल में भी उठा था, लेकिन बंगाल में सत्ताधारी जो दल था वो टीएमसी था और जो एक्जिट पोल थे वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जा रहे थे। लेकिन उत्तर प्रदेश के मामले में ऐसा नहीं है। उत्तर प्रदेश में एग्जिट पोल के नतीजे भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बम्पर बम्पर उसकी विक्ट्री का ऐलान कर रहे हैं। लेकिन यहां पर सत्ताधारी दल भी भाजपा ही है, समाजवादी पार्टी विपक्षी पार्टी है। अब विपक्षी पार्टी के नाते या आशंका से भरे होने के नाते समाजवादी पार्टी के नेता और बहुत सारे अन्य लोग भी कह रहे हैं कि संभवतः ये एक्जिट पोल इसलिए इस तरह से आए हैं कि जो चुनावी धांधली की गई है और की जा रही है उसको वैधता दी जा सके, या यूं कहा जाए कि धांधली करके चुनाव अगर निकाला जा रहा है तो उसको स्वाभाविक विक्ट्री के तौर पे पेश कर दिया जाए, लोगों के बीच में ओपिनियन बना दी जाए कि नहीं ये तो टीवी वाले कह रहे थे, ये तो ओपिनियन पोल सारे कह रहे थे, exit poll sorry exit poll सारे कह रहे थे कि चुनाव में इतनी सीटें BJP को मिलेंगी। तो अब समाजवादी पार्टी और उसके कई समर्थकों का कहना है कि ये एक योजना के तहत हो रहा है, क्योंकि बड़े पैमाने पर चुनाव में धांधली की गई है और धांधली अभी भी की जा रही है। ईवीएम्स को ट्रांसपोर्ट करने में कई जगह स्ट्रांग रूम को खोले जाने के आरोप लगे हैं, किसी ने देखा नहीं, लेकिन जो ताले हैं उनको, उनके वीडियोज आ रहे हैं, कैसे कहीं टेम्पर किए गए हैं, कहीं तोड़े गए हैं वगैरह वगैरह। हम उसके बारे में, उसकी सत्यता के बारे में मैं अपनी ओर से कुछ भी नहीं टिप्पणी कर रहा हूं, मैं सिर्फ कोट कर रहा हूं। और चूंकि जिन लोगों ने आरोप लगाए हैं वो महत्वपूर्ण लोग हैं, बड़े नेता हैं, उन्होंने तो इलेक्शन कमीशन पर भी आरोप लगाए हैं। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश में कई जगहों पर ईवीएम्स के ट्रांसपोर्टेशन यानी उनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में बहुत सारे सवाल उठे हैं। इलेक्शन कमीशन की तरफ से चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जो डिस्ट्रिक्ट के हैं उनकी तरफ से कहा गया है कि इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, ऐसा होता रहा है पहले भी। लेकिन अखिलेश यादव जो चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं प्रदेश के, उनका ये कहना है, कानून और जो, जो इलेक्शन कमीशन की नियमावली है उसको कोट करते हुए कहते हैं कि जब कभी ईवीएम्स को ट्रांसपोर्ट कहीं किया जाता है, ले जाया जाता है, चाहे वो जैसी भी ईवीएम्स हो, तो सुरक्षा उसको दी जाती है, सिक्योरिटी उसकी होती है। इसके अलावा प्रत्याशियों को सूचना दी जाती है, लेकिन वाराणसी में ऐसा नहीं किया गया। दोस्तों, केवल वाराणसी नहीं, बरेली में विपक्षी नेताओं का आरोप है कि कचरे की गाड़ी, कचरा ढोने वाली गाड़ी में ईवीएम पाई गई है।
उस गाड़ी का नंबर भी, गाड़ी नंबर भी बाकायदे प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने कोट किया। कानपुर में और सोनभद्र जिले में भी ईवीएम्स में गड़बड़ी की आ, के आरोप लगाए गए हैं। इन आरोपों में कितनी सत्यता है, कितनी नहीं है, मैं समझता हूं कि यह जांच का विषय है। इसके अलावा एक बड़ा आरोप जो है पोस्टल बैलेट, पोस्टल बैलेट को लेकर है, और पोस्टल बैलेट इस बार उनकी संख्या बहुत ज़्यादा रही है, पहले के मुकाबले ज़्यादा, क्योंकि चुनाव आयोग ने नियमावली में बदलाव करते हुए 80 साल या उससे अधिक उम्र के लोगों और जो लोग शारीरिक रूप से अक्षम हैं उन लोगों को भी पोस्टल बैलेट से वोट करने के लिए अधिकृत किया। जो सर्विसेज में लोग हैं, जो ऑलरेडी सिक्योरिटी में हैं, पुलिस में हैं, जो जिनकी पोस्टिंग है अलग-अलग जगहों पर, मतदान केंद्रों पर, उनको ये व्यवस्था पहले से रही है। तो कुल मिलाकर पोस्टल बैलेट के वोट जो हैं वो भारी संख्या में हैं। बताया जाता है, ये भी आरोप लगा है कि कई जगह पोस्टल बैलेट के जो बॉक्स हैं वो अनधिकृत तौर पे कहीं उनको देखा गया कि कैसे कहीं से खोल दिया गया है, कहीं से पेपर्स मिले हैं, ये सब भी आरोप लगे हैं। तो शायद इसीलिए एक्जिट पोल के बारे में एक सवाल विपक्षी उठा रहे हैं कि ये किसी डिजाइन, किसी परियोजना का एक तरह से हिस्सा है, क्योंकि सारे के सारे एक्जिट पोल एक ही तरह की बात कर रहे हैं। अब ये एक्जिट पोल के पक्ष में भी जाती है बात, एक्जिट पोल कराने वाली कंपनियों के लिए ये महत्वपूर्ण बात है कि एक ही तरह की दिशा सबकी है, इसका मतलब कि वो सही है। लेकिन जो आरोप लगाने वाले विपक्षी नेता हैं उनका कहना है कि नहीं, इसका मतलब ये प्रायोजित है और ये जो गड़बड़ियां की जा रही हैं उनको जायज यानी उनको स्वाभाविक ढंग से मतदान या जनादेश की व्याख्या करने के काम वो आएगा, इसलिए ऐसा दिखाया जा रहा है। बताया जाएगा कि ये जनता यही सोचती थी, जनता का ये आदेश है और ये सीटें इतनी जो मिली हैं वो तो एक्जिट पोल में भी वही आया, आया था। तो इस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं। दोस्तों, मैं इन आरोपों के बारे में कुछ नहीं कहूंगा, लेकिन ये इन आरोपों को बताना जरूरी था और आप स्वयं देख रहे होंगे अखबारों में, टेलीविजन चैनलों पर भी ये बात आई है। लेकिन हमारा ये कहना है, अब जो बात मैं कहने जा रहा हूं वो अपनी ओर से, हमने पूरे उत्तर प्रदेश को तो नहीं देखा इस चुनाव में, लेकिन पश्चिम उत्तर प्रदेश के कुछ हलकों को मैंने देखा और जो माहौल देखा, अगर फेज वन, फेज टू के मतदान से पूर्व जो रुझान लोगों में दिखा, उसके आधार पर मैं कह सकता हूं कि एंटी इनकम्बेंसी थी, सत्ता विरोधी एक रुझान था लोगों में, किसान आंदोलन का असर था लोगों में। और इसके पहले प्रधानमंत्री जी की सभाओं में जिस तरह की रैली होती थी, जिस तरह की उनकी भीड़ होती थी, और इस चुनाव के दरमियान जैसी हुई, उसमें बहुत फर्क था। हिंदुत्व का प्रभाव बिल्कुल कम था। बीते करीब करीब दस एक साल में पहली बार हमने देखा कि हिंदुत्व का यानी जो कम्युनल पोलराइजेशन है चुनाव के दौरान जो अक्सर होता है, उसका सबसे कम असर अगर हाल के दिनों में देखा गया तो इस चुनाव में देखा गया। और भारतीय जनता पार्टी के लिए दोनों बड़े एसेट माने जाते हैं, असरदार चीजें मानी जाती हैं। एक कम्युनल आधार पर डिवाइड खड़ा करना, उसके आधार पर बहुसंख्यक समाज को पोलराइज कर देना, और दूसरा कि प्रधानमंत्री की एक ऐसी आ, इमेज कि जब वो बोलते हैं तो लोग झूम उठते हैं, उनके लच्छेदार भाषण, उनके जुमले, उनके वादे, लोगों को आकर्षित करने वाले वादे, तो इन दोनों का असर अगर जनता में कम था और किसान गोलबंद थे, आम लोग गोलबंद थे, नौजवान गोलबंद थे, अल्पसंख्यक गोलबंद थे, तो फिर फेज वन फेज टू में भी exit poll Bharatiya Janata party की बहुत बड़ी बढ़त कैसे दिखा रहे हैं। हम पूर्वांचल पर नहीं जाएंगे, हम अवध पर नहीं जाएंगे, हम बुंदेलखंड रुहेलखंड पर भी नहीं जाएंगे, लेकिन पहले दूसरे चरण में जहां की कुछ एक हलकों में मैं घूमा, ऐसा रुझान बिल्कुल नहीं दिखा। अब सवाल इस बात का है कि या तो हम जैसे लोगों को के देखने में गड़बड़ी थी, या अंतर्धारा कुछ ऐसी बह रही थी जो बिल्कुल दिखाई नहीं पड़ी और एक्जिट पोल वालों को सिर्फ वो दिखाई पड़ी। हम पूरे उत्तर प्रदेश के बारे में नहीं कह सकते जहां मैं नहीं गया, लेकिन पहले दूसरे चरण में भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बढ़त एक्जिट पोल के हिसाब से, यह अपने आप में बहुत कन्विंसिंग नहीं लगती। तो ऐसे में दोस्तों इस चुनाव और, और दिलचस्प बात यह है कि सिर्फ यही नहीं है, 43% इस बार माना जा रहा है एक्जिट पोल के हिसाब से कि BJP को वोट मिलेगा। और जब BJP को 2017 के चुनाव में 312 सीटें मिली थीं, तब भी उसको सैंतीस फीसदी केवल वोट मिले थे, 37, और इस बार 43%, यानी 6% ज्यादा, कमाल है। तो ये जो अधिक परसेंटेज मिल रहा है ये कहां से उसको मिल रहा है?
ये बहुत ही आई थिंक सोचने की बात है। तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग जो उत्तर प्रदेश में घूम रहे थे, लिख रहे थे, असेसमेंट कर रहे थे, उनका आकलन बिल्कुल गलत साबित हो जाएगा। और एग्जिट पोल जो टेलीविजन पर आते हैं, अखबारों में जिनकी रिपोर्ट छपती है, वो बिल्कुल सही साबित हो जाएंगे अगर यही जनादेश मिलता है तो। तो अब कुछ ही घंटे की देर है दोस्तों, और मैं समझता हूं कि ये पहला मौका मैंने देखा जब मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी का कोई बड़ा नेता जो चीफ मिनिस्टर रह चुका हो देश के सबसे बड़े राज्य का, अखिलेश यादव इस चुनाव को लेकर अब तक बहुत ही संयत रहे हैं, बहुत संजीदा रहे हैं। वैसे भी माना जाता है कि वो बहुत अग्निवर्षी नेता नहीं हैं, यानी अपने भाषणों में आग उगलने वाले, बहुत मीठी मीठी बातें करने वाले हैं, आस्ते आस्ते बोलने वाले हैं। लेकिन वो मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस तरह से उन्होंने बौखलाहट तो नहीं कहेंगे, बौखलाहट तो खैर कुछ पत्रकारों पर उन्होंने उतारी, लेकिन जिस तरह उन्होंने इसके पहले बड़े शिद्दत के साथ और बहुत तीखे शब्दों में निर्वाचन आयोग को कटघरे में खड़ा किया और जिस तरह पूरी निर्वाचन की प्रक्रिया खासकर उत्तर प्रदेश के कुछ हलकों में उन्होंने वाराणसी का जिक्र किया, बरेली का जिक्र किया और सोनभद्र का जिक्र किया, तो जिस तरह के उन्होंने सवाल उठाए, मैं समझता हूं कि ये लहजा अखिलेश यादव का पहले कभी नहीं देखा गया। उन्होंने यह तक कह दिया कि लोकतंत्र बचाने के लिए क्रांति करनी होगी। अब पता नहीं अखिलेश यादव की पार्टी तो क्रांति वगैरह में यकीन नहीं करती, लेकिन उन्होंने कहा क्रांति करनी पड़ेगी। फिर उन्होंने यह भी कहा कि वोट की चोरी सबसे बड़ी चोरी है। इसके अलावा उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर सीधे आरोप लगाया और यहां तक उनके मुंह से निकल गया कि इलेक्शन कमीशन में जो बैठे लोग हैं वो तो सभी उत्तर प्रदेश से जुड़े हैं। उनका इशारा निर्वाचन उन आयुक्तों में था जो कभी उत्तर प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी कोई रह चुका है, कोई वहां से वहीं का रहने वाला है और अन्य सर्विसेज में था। तो इस तरह से उन्होंने एक तरह से इलेक्शन कमिश्नर्स पर भी ये अटैक किया। उन्होंने एक बात ये भी कही कि शिकायतों के बावजूद उत्तर प्रदेश में अधिकारियों को ट्रांसफर नहीं किया गया इलेक्शन में, जबकि दूसरे सूबों में या जब उनकी सरकार हुआ करती थी तब इतने कंप्लेंट्स जब होते थे अधिकारियों पर तो तुरंत फौरन उनको ट्रांसफर कर दिया जाता था, लेकिन एक अफसर ट्रांसफर नहीं किया गया। हो सकता है उन्होंने जो उनकी तरफ से जो चिट्ठियां गई, उनकी पार्टी की तरफ से चिट्ठियां गई, उत्तर प्रदेश में ऐसे ऐसे अफसर भी पोस्टेड थे जिनके परिजन, बहुत निकटस्थ परिजन चुनाव लड़ रहे थे और वह उसी क्षेत्र में पोस्टेड थे, ऐसे भी लोग थे।
बहुत सारे चीफ इलेक्टोरल जो ऑफिसर, जिला निर्वाचन अधिकारी जो हैं, सॉरी डिस्ट्रिक्ट निर्वाचन अधिकारी, इनके ऊपर कंप्लेन आए, लेकिन उनका भी ट्रांसफर नहीं किया गया। तो ये जो बात अखिलेश यादव ने कही है, मैं समझता हूं कि ये भी बहुत गंभीर है। वो लोकतंत्र में वोट की चोरी को सबसे बड़ी चोरी कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश का ये चुनाव लोकतंत्र का आखिरी चुनाव है, इसलिए हर मतदाता को चाहिए कि वो अपने वोट की रक्षा के लिए आगे आए। तो क्या वाकई उत्तर प्रदेश में वोटों की चोरी हुई है? एक फॉर्मर चीफ मिनिस्टर अगर ये सवाल उठा रहा है तो बहुत गंभीर है और मुझे लगता है इलेक्शन कमीशन को इस पर गंभीर होना चाहिए। या ये सिर्फ अखिलेश यादव की बौखलाहट है? एक्जिट पोल के नतीजे जो आए हैं उसमें जिस तरह भारतीय जनता पार्टी को बड़ी बढ़त दिखाई गई है, उससे वो वाकई बौखला गए हैं, उससे वो बहुत परेशान हो गए हैं और इसलिए वो बोल रहे हैं। लेकिन जैसा मैंने पहले कहा कि ये उनका मिजाज है नहीं, ये उनका स्थायी भाव नहीं है। 2017 में भी वो चुनाव हारे थे, बहुत बुरी तरह हारे थे, लेकिन वो इस इस तरह से नहीं दिखे, इस मुद्रा में वो बिल्कुल नहीं दिखे। तो अगर इस मुद्रा में वो दिखे हैं तो क्या बात है? क्या इसलिए कि एक बड़ा सेक्शन ऑब्जर्वर्स का मानकर चल रहा था कि उनकी सरकार आ रही है, वो बढ़त बनाए हुए हैं, उनका अलायंस बहुत बड़ा है और भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं की सभाओं में भीड़ तक नहीं हो रही है और उनकी सभाओं में भीड़ क्या रेला जुटा हुआ है, लेकिन कई बार भीड़ सब कुछ नहीं कहती। तो दोस्तों कुल मिलाकर हम कल फिर बात करेंगे जब जनादेश आएगा, हम फिर मिलेंगे आपसे। लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि ये चुनाव बहुत अलग ढंग का चुनाव है और जाहिर है 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए उत्तर प्रदेश का कितना महत्व है हम सब जानते हैं और उसके ठीक दो साल पहले ये चुनाव हो रहा है। तो उत्तर प्रदेश में सत्ता पर काबिज होने की जो जंग है भारतीय जनता पार्टी और सपा में, उसे समझा जा सकता है उसका मतलब। इसके अलावा भी बहुत महत्वपूर्ण है 2025 में आरएसएस की का 100 साल पूरा हो रहा है और ऐसे में उत्तर प्रदेश पर काबिज रहना आरएसएस BJP के लिए कितना महत्वपूर्ण है ये भी हम सब जानते हैं। अभी राष्ट्रपति का चुनाव होना है, उसमें भी बहुत महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश ऐसे राज्य से ज़्यादा से ज़्यादा विधायक लाना किसी भी पार्टी के लिए। तो उत्तर प्रदेश का चुनाव वाकई देश का एक बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है। इस चुनाव में क्या होता है कल सुबह सबको पता चल जाएगा। इन शब्दों के साथ आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।